Hello everyone, welcome to Trending Economics. इस वीडियो में हम देखेंगे पूंजी खाता क्या होता है, जो कि Balance of Payments में आता है, जिसको इंग्लिश में Capital Account बोलते हैं। आइए समझते हैं। देखिए, एक देश व शेष दुनिया के बीच होने वाले वित्तीय लेन देन का जो लेखा जोखा होता है उसे ही पूंजी खाता यानी Capital Account कहते हैं। किसी देश से किसी देश ने आपके देश में क्या निवेश किया, आपने कितना ऋण लिया, कितना दिया, ये सब इसमें लेन देन आता है। पूंजी खाते में दूसरे देशों के ऋण मतलब लोन तथा निवेश इन्वेस्टमेंट के अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह को दर्शाता है। कितना लोन लिया है दूसरे से, इन्वेस्टमेंट कितना आया विदेशों से, आपने कितना किया है, ये सब इसमें दर्शाता है। इसमें देश की संपत्ति मतलब असेट्स और दायित्व मतलब लायबिलिटीज़ में हुए परिवर्तनों को व्यक्त करता है। भाई जब ये सब करेंगे तो आपकी कभी असेट्स बढ़ेंगी, कभी कम होंगी, लायबिलिटीज़ यानी कि दायित्व, आपकी देयता कभी ज़्यादा होगी कभी कम होगी, ये इसी में दिखाता है। भुगतान संतुलन के पूंजी खाते में मतलब Capital Account में लेन देन दीर्घकालिक या अल्पकालिक दोनों हो सकते हैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों हो सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर भुगतान संतुलन का जो पूंजी खाता वो होता है वो हम आपको दिखाते हैं। लेफ्ट साइड पे क्रेडिट साइड है मतलब प्लस हो रहे हैं, आप दूसरे देशों से लेते हैं, जिसमें विदेशों से सरकारी ऋण प्राप्तियां हो गई, विदेशियों द्वारा देश में किए गए प्रत्यक्ष निजी निवेश हो गया, बॉन्ड्स शेयर इत्यादि जो खरीदना होता है वो इसमें आ जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं जैसे आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया इत्यादि से जब देश ऋण लेता है तो इसमें दिखाया जाता है। बैंकिंग पूंजी का आंतरिक प्रवाह जो होता है इसमें दिखाया जाता है। डेबिट साइड मतलब माइनस में विदेशों को सरकारी ऋण देना मतलब आप जब भुगतान कर देते हैं तो इसमें दिखाया जाता है। विदेशियों में किए गए प्रत्यक्ष निजी निवेश, बॉन्ड, शेयर्स इत्यादि को बेच देते हैं तब इसमें दिखाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं जैसे आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक जिनसे लिया था लोन, जब वापस कर देते हैं तो डेबिट साइड में आ जाता है। और बैंकिंग पूंजी का जो बाह्य प्रवाह होता है मतलब आपने लिया था बैंकिंग पूंजी के लिए, अब बैंकिंग पूंजी को वापस कर रहे हैं उसी देश को, ठीक है, तो ये डेबिट साइड में मतलब भुगतान साइड में दिखाया जाएगा। तो ये पूरा होता है भुगतान संतुलन का पूंजी खाता मतलब बैलेंस ऑफ, बैलेंस ऑफ जो पेमेंट होता है उसका जो Capital Account होता है, ये सारी डिटेल उसमें दिखाई जाती है।